रीट के लिए काफी बातें आ रही हैं, निश्चित रोप से देखिए, NCT का सेलिबस, 2011 की गाइड लाइन के मुताबिक पहले से पूर्व निर्धारित है, जिसके आधार पर रीट का आयोजन होता है, पाठे क्रम में, चुकि ये NCT की 2011 की गाइड लाइन से ही पाठे क्रम है, सेलिबस है, इसलिए उसमें किसी तरह की कोई तब्दिली नहीं है, आप सभी लोग जो रीट की तयारी कर रहे हैं, जो B.A.D.S.T.C. किये वे हैं, उनसे मैं आगरे करना चाहूंगा, कि ये समय आपके लिए बहुत उप्योगी साबित हो सकता है, अपने गरों में रह करके टाइम टेबल बना लें, और उसके मताबिक तयारी करें, क्योंकि रीट की एक्जाम, फर्स ग्रेड की एक्जाम, होना आवशक है, सरकार, पूर्वे निर्धारित कारिय करम, रीट, दो सितंबर, और सितंबर के मा में ही, व्यक्याता की एक्जाम, कराने के लिए जो पहले स पूर्वे निर्धारित प्रस्तावित डेट्स हैं, उसमें अभी तक किसी परकार की तब्दिली करने का कोई निर्णा नहीं लिया है, क्योंकि जब हम रीट के आविदन मांगेंगे, तो लगबग तीन महीने का हमें समय चाहिए, जो आपके तैयारी के लिए भी प्रियाप होता है, तो अभी तीन मही के बाद में इस डेट को आगे पीछे करने की अगर कोई बात आवसकता मैसूस होती है, तो ही निर्णा करेंगे, वरना अभी तक जो निर्णा कर रखा है सरकार ने सितंबर के माह में रीट का और फस्ग्रेड का उसको ही मान करके, आप लोगों को घर में बैट करके, सरकार की दिशा निर्देशों की पालना करते वे करना चाहिए, सेले बस में कोई कनफ्यूजन नहीं है, रीट का पेपर में कोई कनफ्यूजन नहीं है, केवल उसके सेलेक्शन का आधार क्या होगा, 37-30 का रेशियो होगा जो पहले से था, या उसका अलग से पेपर होगा, या कोई और मापदंडते होगा, चेंज होगा, ये सब चीजें सिक्सक बनने के लिए हैं, नहीं की पातरता प्रिक्षा के लिए, पातरता प्रिक्षा में किसी तरह का कोई पारिवर्तन नहीं है, इस समय का सदूपियों का आप लें कुछ लोगों का ये भी है कि जाब हम कोचिंग करते थे, कोचिंग वालों को हमने फीज दे दी है उसका क्या होगा, हम तैयारी कैसे कर पाएंगे, मैं आप से निवेदन करना चाहता हूँ किसी भी कोचिंग इंस्टिटूट को आपने कूर्स कराने की फीज दी है निश्चित रूप से वो कोचिंग इंस्टिटूट आप के हमारी ही समाज का इस्सा है वो समझते हैं